आज मैं आपके लिए बहुत ही असान तरीके से घर पे ब्रैट के क्रंक्स त्यार करने की रेस्टी लेकर ही हूँ जो आपके तर्चेट करूंगी और मैं एक नहीं तीन किसम से क्रंक्स त्यार करूंगी आपके सामने और आपको दिखाऊंगी तो सबसे पहले यहां पर मैंने अच्छो लिए वह मैंने सेंड़ुच ब्रैट लेनी है क्योंकि यह मीठी नहीं होती है मीठी ब्रैट से फिर क्रंक्स भी मीच्छे ही तयार होंगे यह नमकीन है और टेस्ट इसका बहुत ही आला सा होता है चलेंज शूरू करते हैं सबसे पहले ब्रैट के पीसिस लिए हैं मैंने और इनके किनारे है स्टरूंज कर लिना इस तरह से उससे मैं ब्राउब करेंगे इस तरह से और चोंगे Кणि है तो यहां पर देखें जी ब्रैट की cutting कर ली है मैंने और बहुत ही एक्तियाद से zoon का हिसा हमने अलग कर लिया है और यहां पे white वालग तैयार कर लिया है और इस तरह से उनके pieces कर लिया है है लेकिं जिसके पास चॉप नहीं है वह जूस बिनाने वाला शेक बिनाने वोला चॉप जो होता है उसके अंदर भी बहुता है यहां भी देखें जी उसके हैं बिर्च किस ते उस बसे पहले ब्रॉण करब करण ताहर करूंगी जैसने इसके इनदर यहां पे देखें जी यहां पे हमारे ब्राउन कलर के क्रम्स हैं और यहां पे हैं हमारे वाइट क्रम्स ठीक है अब इसके बाद मैंने कलरफुल क्रम्स त्यार करने है तो चलेंज उनको राड़ी करते हैं तो चला जी यहां पे हमने कलरफुल क्रम त्यार करने है और उसमें जाएगा औरेंज कलर ठीक है जो चाबल वगएरण को भी कलर यूज़ करते हैं इस कलर का कोई नुकसान नहीं होता है यह रखा जा सकता है तो यह देखें जी हमारे कलरफुल क्रम भी तैयार हो चुके हैं इनको देखें एक जासा कलर कितना प्यारा है मेशीन के बगार हैंड से अगर एक जासा कलर लाएं तो कभी भी नहीं आ सकता है तो इसलें जी अब इनको 2-3-3 मिनट तक इनको हलका सामने फ्राइब करना है बगार ऑईल के अब इसलें फ्लेम को आउन किया है और हमारा फैन जो है वो गरम हो चुका है सबसे पहले वाइट कलर के जो क्रम्प हमने तियार किया है उनको फ्राइब करूंगी वह ली 2-3 मिनट बास इसे ज्यादा नहीं क्योंके इनका कलर चेंज होना शुरू हो जाएगा और इनको 2-3 माँ हम कवर अप वाली किसी भी चीज़ के अंदर रख के इस्तमाव कर सकते हैं कोई नुक्सान नहीं आलू किटिकी और शामी कवाब में भी ब्रेट के रोल वगएरा इस तरह की च हमारे त्यार हो गए है और प्लेट के अंदर इनको निकाल लेते हैं और अब यहां पे लिया हमने ब्रॉन कलर के क्रम और इनको भी इसी तरह उतने ही क्वांटिटी में तीन मिनट ही गुनाई करूंगी इसकी वैसे तो दूब में भी इनको शुखा लिया जाए तो रेडी ह हो जाते हैं लेकिन फिर भी फ्लेम पे जड़ा अच्छे तीके से रेडी हो जाते हैं तो चलें जी इनको भी तीन मिनट के लिए हमने फ्राइब कर लिया है और इसे भी प्लेट के अंदर निकाल लेंगे हम और हमारे जो बहुत ही प्यारे से कलर फुल क्रांब्स हैं उनको फ्राइब करूंगी तो यहां पर देखें जी हमने कलर फुल अपने क्रांब लिये हैं और हमारा मीडियम पे है बिल्कुल बहुत एक जियात रखनी है बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे इनको फ्राइब करना है और उनली दो से तीन मिनट बस इससे ज्यादा हम नहीं करेंगे और नहीं इसको पकाएंगे वरना इनका कलर चेंज होना शुरू हो जाएगा तो चलेंजी हमारे कलर फुल खरम जो है वो भी रड़ी हो गए है फ्लेम आफ करते हैं और इने भी एक प्लेट के अंदर निकाल लेते हैं तो चेक करेंजी यह रहे हमारे तीनों किसम के खरम जो अलाफ प्लाफ प्लाफ इस